Hi guys, hello everyone and welcome back to our channel technical civil. जब भी हम बीम की डिजाइन या बीम के फेलियर मोड्स की बात करते हैं तो हमारे पास तीन डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस अवेलेबल होते हैं। पहला होता है इसमें बैलेंस Section, दूसरा होता है Under Reinforced Section और तीसरा होता है Over Reinforced Section. इन तीनों सेक्शंस को आज हम Technical Civil शॉर्ट में सिंपल और सरल शब्दों में समझने की कोशिश करेंगे और आखिर में यह भी जानेंगे कि इन तीनों में से कौन सा सर्वश्रेष्ठ और कॉमनली यूज किया जाने वाला सेक्शन होता है। ठीक है, तो अगर मैं बैलेंस Section की बात करूं तो बैलेंस Section का मतलब वो सेक्शन होता है जिसमें हम कंक्रीट और स्टील, कंक्रीट और रेनफोर्समेंट, इन दोनों की स्ट्रेंथ को इस तरह से डिजाइन करते हैं, इस तरह से प्रोवाइड करते हैं कि अगर इस पर्टिकुलर मेंबर पे लोड अप्लाई किया जाए तो दोनों की जो परमिसिबल स्ट्रेंथ है वो एक साथ अचीव हो, एक साथ रीच हो। ऐसा नहीं कि पहले कंक्रीट की परमिसिबल स्ट्रेंथ आ रही है बाद में फिर, अ, स्टील की आ रही, नहीं, दोनों की जो परमिसिबल लिमिट होती है, परमिसिबल जो स्ट्रेंथ होती है वो एक साथ अचीव होती है। इस तरह से इनको प्रोपोर्शनेट या सिंक्रोनाइज करके डिजाइन किया जाता है, ठीक है, बैलेंस करके डिजाइन किया जाता है और इसीलिए इसको बैलेंस Section का नाम दिया गया है। अब क्योंकि इन दोनों, अ, सेक्शन मटेरियल की, इस, इस तरह के सेक्शन के अंदर दोनों मटेरियल की जो परमिसिबल लिमिट है वो एक साथ अचीव हो रही है, एक साथ आ रही है, तो दोनों में फेलियर भी एक साथ होगा। तो इस तरह के फेलियर को हम कहते हैं बैलेंस्ड फेलियर। क्या कहते हैं हम? Balanced failure. तो I hope कि आपको ये क्लियर होगा कि बैलेंस Section किसे कहते हैं और बैलेंस फेलियर किसे कहते हैं। अब दूसरा सेक्शन वो है हमारा Under Reinforced Section. अब Under Reinforced Section बड़ा ही सिंपल सा है। इसमें होता क्या है कि इस सेक्शन को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि आपके जो रेनफोर्समेंट है बीम के अंदर या सेक्शन के अंदर जो रेनफोर्समेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसकी स्ट्रेंथ को कंक्रीट की स्ट्रेंथ से अंडर रखा जाता है, कम रखा जाता है। अंडर रेनफोर्समेंट के अंदर रेनफोर्समेंट की स्ट्रेंथ को कंक्रीट की स्ट्रेंथ से कम रखा जाता है, जिससे होगा क्या कि अगर इस पर्टिकुलर सेक्शन पे हम लोड अप्लाई करेंगे तो पहले फेल होगा आपका स्टील, पहले रेनफोर्समेंट फेल होगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा Under Reinforced Section. और जब भी ये सेक्शन फेल होता है तो इसको हम डक्टाइल फेलियर कहते हैं या फिर अंडर रेनफोर्स्ड फेलियर कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ जाना चाहिए कि Under Reinforced Section क्या होता है। अब बात करते हैं आखिरी सेक्शन की, वो है हमारे पास over reinforced section. Over reinforced section आपको खुद बता रहा है कि ओवर रेनफोर्स है ये, मतलब क्या कि इसके अंदर जो रेनफोर्समेंट की, अ, स्ट्रेंथ है वो कंक्रीट से ज्यादा है, कंक्रीट से ज्यादा है रेनफोर्समेंट की स्ट्रेंथ, कंक्रीट की स्ट्रेंथ कम है। तो इस तरह के सेक्शन पे जब भी हम लोड अप्लाई करेंगे तो तब पहले क्या होगा, क्योंकि कंक्रीट की स्ट्रेंथ कम है तो कंक्रीट पहले फेल होगा। और इस तरह के फेलियर को हम, इस तरह के सेक्शन के फेलियर को हम सॉरी ब्रिटल फेलियर कहेंगे या फिर ओवर रेनफोर्स्ड फेलियर कहेंगे, ठीक है।
तो ये तीन Section आपको क्लियर हो जाने चाहिए थे। इसमें अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। इसमें एक न्यूट्रल एक्सिस वाला एक पॉइंट भी होता है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आपको मैं थोड़ा टेक्निकल डिटेल्स में ले जाकर और भी कंफ्यूज करूँ। इसलिए जब भी आप डेरिवेशन उसका करोगे ना, तो आपको अगर ये लॉजिक बेसिक कंसेप्ट उसके पीछे का समझ में आ गया है तो फिर आपको वो न्यूट्रल एक्सिस वाला भी आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए तीनों में से सर्वश्रेष्ठ और कॉमनली यूज किया जाने वाला Section कौन सा है? तो इसमें जो सेकंड टाइप का Section था यानी Under Reinforced Section, ये सबसे ज्यादा कॉमनली यूज किया जाने वाला Section है। क्यों? इसके रीजन है दो, अगर मैं आपको मेजर कारण बता दूँ इसके, तो वो पहला वो है कि भाई ये सेफ Section होता है, इसको हम सेफ, अ, मानते हैं। क्यों मानते हैं सेफ? तो सेफ इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर जब हम रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं तो वो कंक्रीट से कम होता है, कंक्रीट ज्यादा, कंक्रीट की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, रेनफोर्समेंट की स्ट्रेंथ कम होती है। जब भी इस पे लोड आएगा तो पहले फेल होगा रेनफोर्समेंट, स्टील आपका फेल होगा। स्टील फेल कैसे होगा? स्टील डक्टाइल मटेरियल है, तो जब भी स्टील के अंदर फेलियर होगा तो पहले वो डिफ्लेक्ट या डिफॉर्म होगा, इलोंगेट होगा, ठीक है, उस पर्टिकुलर मेंबर के अंदर डिफ्लेक्शन शो करेगा। अब जब डिफ्लेक्शन शो करेगा, उसमें क्रैक हो गए, तो ये जो वहाँ के ऑक्यूपेंट्स है, जो वहाँ पर लोग रहते हैं उस बिल्डिंग के अंदर जो इस्तेमाल कर रहे हैं उसको, उनके लिए एक वार्निंग साइन देगा कि there is going to be something, uh, wrong with this particular member, तो आप इसका संज्ञान ले, या तो इसको रिपेयर करो या तो यहाँ से निकल लो, ठीक है। ये एक साइन देता है बचाव की अपने, तो इसलिए इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक सेफ मेंबर या सेफ Section माना जाता है। दूसरा एक मेजर पॉइंट इसका है वो है इकोनॉमिकल होता है। इकोनॉमिकल क्यों होता है Under Reinforced Section? इकोनॉमिकल इसलिए होता है क्योंकि हमें पता है कि हमारे, अ, स्टील के जो भाव है वो कंक्रीट से कहीं ज्यादा, अ, महँगे होते हैं, ठीक है। तो क्योंकि हम अंडर रेनफोर्स के अंदर कंक्रीट, सॉरी, स्टील की जो स्ट्रेंथ है वो कम करते हैं, तो स्टील की स्ट्रेंथ का मतलब स्टील का यूज भी कम होगा उसके अंदर, स्टील का यूज कम, तो अल्टीमेटली हम कह सकते हैं कि इसकी इकोनॉमिकल, हम यहाँ पर इसको एक, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं कि भाई इसके अंदर इकोनॉमी अचीव हो रही है, ठीक है। तो इस माध्यम से ये इकोनॉमिकल Section हो जाता है और ये सेफर Section भी होता है। तो ये दोनों चीजों को ध्यान में रखकर हम ज्यादातर जो है Under Reinforced Section को प्रीफर करते हैं। I hope कि आपको ये कंसेप्ट अब क्लियर हो चुका होगा। फिर भी कोई डाउट होता है तो मुझे आप, अ, कमेंट के जरिए बता सकते हो। और भी ढेर सारे कंसेप्ट और वीडियोस आप तक पहुँचने वाले हैं, इसलिए हमारे इस यूट्यूब Channel को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद।